जय गनेश आज तो गनेश जी बेच रहे हैं? आज तो बेचे नहीं को तेरे पोटो काल में खड़े रहे हैं क्या? ये तुम्हारा भेजा भेजा फ्राइक क्योँ हो रहा है आज? घरवाली ने लो उतार दी क्या? मेरे को प्राबलम यह है कि प्रसासन वाले परमेशन नहीं दे रहे है गनेश जी के पांड्याल की तो 11 फिट के गनेश जी मैंना इलग बूप कर रखे अब बता क्या तेरे मास्थे पर बिठो अरे तो क्या है छोटे गनेश जी ले आओ घर में बिठा लो तुमसे एक जगे ट तो जाता नहीं है गनेश जी को माँ चोराय पे बिठा के तुम तो निकल लोगे इधर उदर और गनेश जी सुनेंगे फिल्मी गाने माँ बेठे बेठे आजे ऐसा नहीं है रहे साल तो बिठा जेते गनेश जी माँ पर पंडाल लगा के धुम दाम से खुम लड़्डू ब अरे बुद्धु प्रशासन वाले मना नहीं कर रहे हैं यह के रहे हैं कि छोटे पांडल में बिठाओ और भीड़ी खटा मत करो अरे हां हां अकलमाल यह तो मेरे को भी मालूम है पर जब लोग ही नियाज फिर का का उच्छो इस करन तो मेडिया बंडोरिया मेरा और क्या अरे उच्छो तो मन से मत्दा मन से मूर्तिनी श्रद्धा बड़ी होनी चाहिए समझे तेरा ग्यान तेरे पास रख में तो बहुत अरे हां हां तुम्हारी प्रॉब्लम मेरे को मालूम है तुम्हें काम करो तुमने जो चंदा उगाया है ना वो सब को वापस कर दो और गणेश जी की पूजा भावना करो दस दिन पूरे मन से तुम्हारा समय सुधर जाएगा आरे याद को मेरे भेजा मत्थराप करे मैं कोई चंदा लेकर घर चला रही हूं क्या जेब क्या पैसे लगा क्या कर रही हूं आई समझ में और मैं दस दिन नी तीन को पेशाट दिन गणेश जी पूछता हूं हां आरे मैं ये नहीं कह रहे ही पर अब पंडाल नी लगेगा तो गणेश जी का चंदा देने वाले माते तो आएंगे न अरे अपने माते कोई नहीं आना रही अरे एक बाद बता तुम गणेश जी भी बेटेंगे और लट्टू भी बेटेंगे देसी घी के हां अरे जाओ जाओ तुम पहले भी मेरे से देसी घी के लट्टू के पेसे ले गए थे और डालडा के बाटे थे तुम फोकर अप्वा फिला के बजना मत करे रही तेरे कोई जेसी घीर का स्वाज मालूम नी होगा हां आई समझ में अरे पर तुम इतना टेंशन क्यों ले रहे हो भी के भगवान को पूझो पर चूना मत लगाओ तुम जाओ यासे होकर मासे मत आओ है आई समझ में जेसी घीके लगटू बटर ने अब तो हां चाय जेब क्यों परिसे लग जाए चंदा हो चाय नहीं हो तुम जाए यासे